तो दोस्तों जब भी आप NSE को वीडियो के थंबनेल पे देखते हैं तो कंट्रोवर्सी ही सोचते होंगे, क्या करें, कंट्रोवर्सी चल ही इतनी रही है। इनफैक्ट पिछले कुछ वीडियोस में ज़्यादातर सिर्फ कंट्रोवर्सी की बात हुई है, स्पेशली योगी बाबा के अराउंड। हालांकि एक दो कंट्रोवर्सीज और भी हैं, लेकिन इस वीडियो में हम कंट्रोवर्सी की नहीं अपॉर्चुनिटी की बात करेंगे। अभी क्या है, अभी सिचुएशन ये है कि एमडी और ceo Vikram Limaye जो NSE को संभालते रहे हैं पिछले पाँच सालों से, उनका कार्यकाल समाप्त हो रहा है और अब NSE ढूंढ रहा है नया एमडी और ceo। इस वीडियो में देखेंगे कितना पैकेज कमाते रहे थे Vikram Limaye और उनसे पहले चित्रा जी, और अभी जो नया एमडी और ceo आ सकता है उसका पैकेज क्या हो सकता है, क्वालिफिकेशंस क्या हैं, बीएसई के जो एमडी और ceo हैं उनको कितना पैसा मिलता है। एक इंडस्ट्री का इकोसिस्टम पता लगता है कि जो ये लोग संभाल रहे हैं संभाल रहे हैं इंडस्ट्री को, वो कितने पैसे पे बैठे हैं, क्या एक्सपेक्टेशन होती है, काम ऐसा क्या करते हैं कि इतने बड़े पैकेज मिलते हैं। ये सब कुछ इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों NSE के एमडी और ceo चित्रा को तो आप जानते ही हैं। चित्रा इस समय सीबीआई के गिरफ्त में हैं और एक तरीके से अपने जो पुराने पाप हैं उनके बारे में ब्यौरा दे रही हैं। बातें कुछ भी बोलती रहें लेकिन पैसे बहुत कमाती थी। उनका पैकेज उनके समय पे 7.87 करोड़ रुपीस था हर साल का, मतलब करीब 75 लाख रुपए महीने के वो लेती थी, शायद उससे भी ज़्यादा अगर हम देखें तो, बट इन हैंड काट वाट के साठ पैंसठ लाख रुपए मिलते होंगे। और वो सब करने करती थी। अब इससे शायद पेट नहीं भरता था, इसलिए योगी बाबा जी के थ्रू या जो भी स्कैम चल रहा था उसके थ्रू अलग अलग लोगों को हायर करके उनकी पैकेज में से पैसा निकाल के अपनी जेब में डालती रही। अब खैर इसके बारे में नहीं है वीडियो, कंट्रोवर्सी के बारे में बात नहीं करनी है, हमें बात करनी थी अपॉर्चुनिटी के बारे में। तो Vikram Limaye जी जिनका जिनको माना जाता है कि उन्होंने एक तरीके से कोशिश की थी ब्रांड इमेज को इम्प्रूव करने की, वो अब थोड़ा जाते जाते ख़राब हो गई है, उनकी वजह से नहीं लेकिन उनके पुराने जो प्रीसीडिंग एमडी और ceo थी उनके कारण वो करीब आठ करोड़ के पैकेज पे थे। तो एक तरीके से वो भी अच्छा पैसा कमा रहे थे। NSE ने पिछले पाँच सालों में अच्छे मुकाम हासिल किए हैं, absolutely done job done well, और Vikram Limaye का अच्छा खासा हाथ रहा है इसमें। बट प्रॉब्लम इज़ कि इंडिया में ट्रस्ट फैक्टर की कमी स्पेशली NSE को लेके बहुत ज़्यादा फैल गई है, उसमें थोड़ी कमी ज़रूर आई है। अब जो नए एमडी और ceo हैं, 25 मार्च तक एप्लीकेशन का समय ओपन है, um, अगर करना चाहें तो कर सकते हैं। At the same time requirement क्या है? रिक्वायरमेंट ये है दोस्तों कि जो भी इस पोजीशन को हासिल करेगा उसके पास IPO का पूरा का पूरा जो लाइफ साइकिल होता है, कंपनीज को मार्केट में जो लेके आना होता है, लिस्ट करवाना होता है, उसका अच्छा खासा एक्सपीरियंस होना चाहिए। कॉर्पोरेट गवर्नेंस का ट्रैक रिकॉर्ड बढ़िया होना चाहिए, साथ में रिस्क मैनेजमेंट टेक्निक्स आनी चाहिए। ये सब चीज़ें अगर आप कर लेंगे तो आप NSE के MD और CEO के इंटरव्यू के लिए बैठ सकते हैं। अब बैठेंगे जब आप तो आपको ये पता होना चाहिए कि इस बार का जो पैकेज होगा कम से कम 10 करोड़ रुपए का होगा, क्योंकि इस बंदे के पास सिर्फ ये चीज़ें नहीं, NSE की ब्रांड इमेज को इम्प्रूव करने की बहुत बड़ी जिम्मेवारी होगी, उसकी ब्रांड खुद अच्छी होनी चाहिए। तो अगर मैं NSE हूँ तो मैं शायद उसको जॉब पे हायर नहीं करूँगा जिसका अभी रेपुटेशन या तो न्यूट्रल है, नेगेटिव तो भूल ही जाओ, बट एटलीस्ट उसके पास खुद का कुछ पॉजिटिव ब्रांड आउटलुक हो, कंपनीज जानती हो, एक्सचेंज के अलावा SEBI भी अच्छा लिंक हो। तो ऐसा कोई इंसान जिसका ब्रांड ऑलरेडी मार्केट में हो, कोई नौसिखिया ना हो इस क्षेत्र में, मार्केट का अंडरस्टैंडिंग हो, इंडस्ट्री का अंडरस्टैंडिंग हो, थोड़ा वेटरन हो इंडस्ट्री का, तो NSE के इस समय के पद के लिए रिक्वायरमेंट ऐसे किसी कैंडिडेट की होनी चाहिए। पैसा सेकेंडरी बन जाता है इस केस में, brand reputation is super duper important, क्योंकि सिर्फ इंडियन या डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स के हाथ में नहीं है, फॉरेन इन्वेस्टर्स के भी नज़र को इम्प्रूव करना है, क्योंकि अभी वहाँ पे आंख मिलाना मुश्किल हो चुका है। तो this is what the requirement is. जो अगर हम BSE के MD और CEO की बात करें, जो इंडिया का दूसरा एक्सचेंज है, उसके पैकेज ऑलमोस्ट आधे होते हैं as compare to what NSE guys get paid. Vikram Limaye खुद भी इस रेस में अभी भी शामिल हैं, ऐसा नहीं है कि वो खुद शामिल नहीं है, उनका भी ब्रांड इमेज अच्छा है, उनको भी एक्सटेंशन मिल सकती है, लेकिन कंपटीशन होगा उनका बाकी के इंडस्ट्री वेटरन्स के साथ, थोड़ा इंटरेस्टिंग होगा। Let's see how it churns out. आपको बताना ज़रूरी था क्योंकि आप इन्हीं एक्सचेंज के लिस्टेड कंपनीज में पैसा लगाते हैं, अच्छा हो बुरा हो आपको पता होना चाहिए। इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। इस इंफॉर्मेशन को याद रखिएगा और जब भी कोई नए MD और CEO आते हैं आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे इन्फॉर्मेशन। अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Take care, bye bye.